हेलो एवरीवन, क्या आपकी बॉडी में कभी दर्द हुआ है? क्या आपने कभी सोचा है कि काश मुझे कोई मसाज कर दे तो मेरा बहुत अच्छा मुझे आराम मिल सकता है? वेल, हम आज बात करने वाले हैं स्पा थेरेपी के बारे में। और स्पा थेरेपी आ, कई बार ऐसा होता है कि लोग हिचकिचाते हैं कि यार मैं स्पा थेरेपी क्यों सीखूं या मैं क्यों करूं, और ये कन्फ्यूजन हर किसी के दिमाग में होता है। और कई बार आ, कोई अगर करियर भी बनाना चाहता है तो बहुत सारी एप्रीहेंशन उसके दिमाग में होती हैं। वेल, हम एक स्पा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जहाँ पे हम स्पा की ट्रेनिंग करवाते हैं और हमारा एक मिशन है, क्योंकि हमें ये इम्पोर्टेंस रियल में पता है, क्योंकि उतनी नॉलेज हम रखते हैं कि स्पा थेरेपीज के हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने एक मिशन बनाया कि अगले तीन साल में, यस, अगले तीन साल में हम एटलीस्ट एक लाख लोगों को ट्रेनिंग देना चाहते हैं। अब हो सकता है कि आप उन एक लाख में हैं या ऐसा भी हो सकता है कि आप उन एक लाख में से नहीं हैं। तो मेरा कॉन्सेप्ट ये नहीं था कि आप आएँ और स्पा की ट्रेनिंग करें। मेरा कॉन्सेप्ट ये है यहाँ पर वीडियो में आने का कि आपको मैं कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट दूं जिससे आपको लगे कि भाई स्पा थेरेपी क्या सिर्फ एक करियर बनाने का जरिया हो सकता है या फिर बिजनेस बनाने का जरिया हो सकता है या फिर इसके अंदर कुछ और भी छिपा हुआ है जिसके बारे में आज बात करना जरूरी है। Well, my name is doctor Munish Sharma and मैं बताने वाला हूं आपको आज स्पा के जो जुड़े हुए फियर फैक्टर भी होते हैं कि एक जो सोशल स्टिग्मा बना हुआ है उसके बारे में मैं बात करने वाला हूं। और सोशल स्टिग्मा क्या है यार, स्पा मतलब शायद कुछ गलत काम होता होगा, बट यकीन मानिए कोरोना ने हम सबकी आंखें खोल दी हैं, क्योंकि एक आर्टिकल के अनुसार ऐसा भी था कि स्पा आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, आपको लंबे टाइम तक हेल्दी रहने में हेल्प करता है और इसके साथ साथ आप लंबे टाइम तक यंग भी बने रह सकते हैं, बीमारियों से बचे रह सकते हैं। वेल, ये ज़रूरी नहीं है कि आप हर बार जब भी स्पा की बात आए तो उसमें करियर को अपॉर्चुनिटी के हिसाब से देखें। तो इससे पहले कि मैं दूसरे टॉपिक पर आऊँ तो मैं पहले ये बताना चाहता हूँ कि करियर का जो ऑप्शन है, तो करियर में यानी कि जॉब्स की बात हो रही है स्पा थेरेपी में, और जॉब्स का रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है स्पा थेरेपी में, और टैलेंटेड या ऐसा कहें कि स्किल्ड थेरेपिस्ट बहुत ज़्यादा कम है। लेकिन रही बात जॉब की, तो जॉब आप इंडिया में भी ले सकते हैं और अब्रॉड में भी ले सकते हैं। दूसरी कैटेगरी वो हो सकती है जो कि एक अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, या तो एक स्पा सेंटर खोलकर अगर अर्निंग का आपका एक रीज़न है, या फिर आपके एक स्पा बिजनेस भी आप ऑन कर सकते हैं। खैर, ये तो रही फाइनेंशियल फ्रीडम की बात, जहां पर आप करियर बनाना चाहते हैं और उसके जरिए अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम को लेना चाहते हैं। बट आप में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो या तो सिर्फ नॉलेज के लिए सीखना चाहते हैं, या फिर कुछ और लोग ऐसे होंगे जो आप, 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 आप में से हर कोई किसी न किसी रिलेशनशिप में होता है, चाहे वो हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप हो या फिर एक फादर सन की रिलेशनशिप हो या एक मदर डॉटर की रिलेशनशिप हो। तो अगर आप उस कैटेगरी में भी हैं तो भी स्पा की नीड आपको है। Because एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, जैसे कि बचपन में जब हम पैदा हुए थे तो हमारे माँ बाप ने हमारे लिए एक मसाज थेरेपिस्ट का अरेंजमेंट किया था। तो क्यों किया था वो अरेंजमेंट? वो ऑब्वियसली इसी वजह से किया गया था ताकि हमारी बोन्स मजबूत हो, हमारी मसल्स का डेवलपमेंट अच्छा हो, हमारी बॉडी का डेवलपमेंट अच्छा हो, राइट। तो हमारे पेरेंट्स ने हमारे ऊपर वो फेवर किया है हमारी अच्छी ग्रोथ के लिए। लेकिन आज, आज की डेट में वही हमारे पेरेंट्स अराउंड लेट्स से 35 है, 40 है, 50 है, 60 का एज ग्रुप है, यानी कि उनकी जो मसल्स हैं वो डिटेरियोरेट होना शुरू हो गई हैं। तो इन शॉर्ट मैं बोलना क्या चाहता हूं कि it's time to give back. तो आप नॉलेज के लिए सीख सकते हैं, अपनी रिलेशनशिप अपने वाइफ के साथ इंप्रूव करने के हिसाब से सीख सकते हैं, या फिर आप अपनी फादर सन की रिलेशनशिप को इंप्रूव करने के हिसाब से सीख सीख सकते हैं, because your parents need massage therapy and that is for sure, there is no second thought on it. तो हमारा मिशन मैंने आपको शुरू में ही बता दिया वीडियो में कि हम एक लाख लोगों को ट्रेनिंग देना चाहते हैं, एक लाख लोगों को स्पा थेरेपिस्ट बनाना चाहते हैं। नॉट नेसेसरी कि वो कमर्शियली वायबल हों, इवन अगर उनकी रिलेशनशिप भी इंप्रूव हो रही है या उनको फाइनेंशियल फ्रीडम के रास्ते पर हम लेकर आ रहे हैं, so that is our mission. Now what could be your mission, जिसमें आप ऐसे डिसाइड कर सकते हैं कि आप इतने लोगों को बॉडी पेन से छुटकारा दिलाना चाहते हैं, या फिर आप अपने घर में अपनी रिलेशनशिप को इम्प्रूव करना चाहते हैं। आपका मिशन कुछ भी हो सकता है और आप मुझे नीचे कमेंट्स में बताएं कि आपका मिशन क्या है और आप स्पा थेरेपी में क्यों इंटरेस्ट रखते हैं और किस वजह से आप स्पा थेरेपी को सीखना चाहते हैं। और अगर मैं बात करूं, हमारे, हमारा एक वेबिनार आने वाला है जो कि फ्री है, जहां पर यही सारे कॉन्सेप्ट मैं आपको इन डिटेल में शेयर करने वाला हूं। तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप हमारे फ्री स्पा वेबिनार के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। और thank you so much, see you there.